दोस्तों, अगर आपने इस वीडियो को आखिर तक देख लिया तो किसी भी par light या dj light का SMPS को बहुत ही आसानी से रिपेयर कर पाओगे, चाहे वो 24 वोल्ट का हो या 36 वोल्ट का। हमारे सामने तीन S M P S power supply रखा हुआ है। ये वाला हमारा S M P S power supply 33 volt और 12 वोल्ट आउटपुट करता है। ये वाला भी 33 वोल्ट और 12 वोल्ट आउटपुट करता है, लेकिन ये वाला हमारा 24 वोल्ट आउटपुट करता है। और तीनों को तीनों जो SMPS है ये डेड कंडीशन में है। तो इसको हम रिपेयर कैसे करेंगे, तो स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊँगा। तो हम ये वाला को रिपेयरिंग करके दिखाऊंगा और एक अगर रिपेयरिंग करना सीख लिया तो आप बहुत ही आसानी से बाकी जो सारे S M P S power supply है par light का, वो भी आप बहुत ही आसानी से रिपेयर कर पाओगे। इसीलिए एक वीडियो को ध्यान से देखिएगा और इन दोनों को मैं रिपेयर करके भी दिखाऊंगा। सबसे पहले तो मैं आपको ये 24 वोल्ट वाला को रिपेयर करके दिखाता हूँ। तो कोई भी S M P S power supply को रिपेयरिंग करने के लिए हमें एक मल्टीमीटर की ज़रूरत पड़ेगी और इस मल्टीमीटर को हम इस्तेमाल करने वाला हूँ इस पावर सप्लाई को रिपेयर करने के लिए। सबसे पहले हम चेक करेंगे शॉर्टिंग। जब भी कोई भी S M P S power supply के अंदर डेड का प्रॉब्लम आती है तो कुछ ख़राब हो जाने के वजह से ही या शॉर्ट हो जाने के वजह से ही हमारा ये प्रॉब्लम आती है। तो हम इसको कैसे स्टेप बाय स्टेप चेकिंग करेंगे Electronics Components को, तो इसके लिए हमें मल्टीमीटर को कॉन्टिन्यूटी रेंज पर रखना होगा। ये हमारा मल्टीमीटर और ये मैंने कॉन्टिन्यूटी रेंज पर सेट कर दिया हूँ। बहुत सारे लोग इसको बीप रेंज भी बोलता है, जहाँ पे दोनों प्रोब को टच करने से ऐसा आवाज़ निकलती है। तो हमने यहाँ पे बीप रेंज पे सेट कर दिया हूँ और अब मैं आपको दिखाता हूँ हर एक कंपोनेंट्स को कैसे चेक किया जाता है इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर। और यहाँ पे कंपोनेंट चेक करने का जो तरीका है आपको बाकी जो इलेक्ट्रॉनिक सर्किट है वहाँ पर भी इस्तेमाल होती है। यहाँ पे देखिए, सबसे पहले हमारा क्या होता है, 230 वोल्ट एसी सप्लाई यहाँ से इनपुट होती है। तो यहाँ से इनपुट होती है तो हम क्या करेंगे, दोनों प्रोब को हम टच करेंगे। यहाँ पे देखिए बीप साउंड नहीं मिल रहा है, इसका मतलब यहाँ पे हमारा शॉर्ट नहीं है। उसके बाद यहाँ पे एक फ्यूज लगा हुआ है, तो फ्यूज के दोनों तरफ हम यहाँ पे टच करेंगे। यहाँ पे देखिए फ्यूज खराब हो चुका है, यानी कि ये जो फ्यूज इसके अंदर लगा हुआ है ये अंदर से ओपन हो चुका है। तो हमें इस फ्यूज को भी रिप्लेसमेंट करना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों ये फ्यूज तब भी खराब होती है जब हमारा आगे की कोई कंपोनेंट्स खराब होती है। ऐसे अपने आप ये हमारा फ्यूज खराब नहीं हो जाती है। तो अब हमें देखना होगा कि आगे जो कंपोनेंट्स यहाँ पे तीन चार कंपोनेंट्स लगा हुआ है इसके अंदर क्या फॉल्ट हुआ है। तो हम इस पीसीबी को उल्टा कर लेंगे और पीसीबी को उल्टा करने के बाद यहाँ पे देखिए, यहाँ से हमारा वोल्टेज इनपुट हो रहा था और इनपुट होके फ्यूज के अंदर से जाते हुए यहाँ पे ब्रिज रेक्टिफायर के अंदर आ रहा था। तो मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ ताकि आप लोगों को सारे चीज़ अच्छे से देखने को मिले। तो ये जो ब्रिज रेक्टिफायर है, इस ब्रिज रेक्टिफायर के जो बीच वाला दो पॉइंट है, यहाँ से हमारा एसी सप्लाई इनपुट हो रहा था। इसको हम शॉर्टिंग के लिए चेक करेंगे। यहाँ पे देखिए कोई भी शॉर्टिंग नहीं आ रहा है, इसका मतलब हमारा इनपुट सेक्शन सही है ब्रिज रेक्टिफायर का। उसके बाद इसका जो आउटपुट सेक्शन को हम चेक करेंगे।
यहाँ पे देखिए जैसे ही हमने आउटपुट सेक्शन को टच करा तो हमारे मल्टीमीटर से बीप साउंड आ रहा है, यानी कि ये हमारा फुल्ली शॉर्ट है। 0.3 ओम्स का शॉर्टिंग हमें दिखा रहा है इस ब्रिज रेक्टिफायर के अंदर। ये ब्रिज रेक्टिफायर ये वाला होता है, चार डायोड को मिला के एक ब्रिज रेक्टिफायर ये बनाया जाता है। तो इसका आउटपुट में तो हमारा शॉर्टिंग दिखा रहा है, तो इसका इनपुट सही है तो आउटपुट शॉर्टिंग है, इसका मतलब हमारा आउटपुट में कोई गड़बड़ी है। अगर ये हमारा ब्रिज रेक्टिफायर खराब हो जाता तो चारों लेग्स पर हमें शॉर्टिंग देखने को मिलता, लेकिन इनपुट में देखने को मिल रहा है लेकिन आउटपुट में शॉर्टिंग बता रहा है। तो इसको चेक करने के लिए इसके आगे जो कंपोनेंट्स लगे हुए हैं, ये रजिस्टर और ये हमारा मॉसफेट, इन दोनों को हम चेक करते हैं। रजिस्टर हालांकि यहाँ पे देखिए रजिस्टर्स में बीप आ रहा है, इसका मतलब हमारा रजिस्टर सही है। अब हमें क्या करना होगा, यहाँ पे मॉसफेट लगा हुआ है फोर एन सिक्सटी फाइव का, तो इस मॉसफेट को हम चेक करते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इन दोनों को आपस में चेक करेंगे, जो कि एक नंबर और तीन नंबर पिन। यहाँ पे देखिए बीप से साउंड नहीं आ रहा है, इसका मतलब सही है। उसके बाद हम दो नंबर और तीन नंबर, एक नंबर और दो नंबर पिन को चेक करा, यहाँ पे एक नंबर और दो नंबर पिन देखिए साउंड नहीं आ रहा है, इसका मतलब एक नंबर दो नंबर पिन सही है। उसके बाद दो और तीन नंबर पिन को चेक करेंगे तो यहाँ पे देखिए बीप साउंड आ रहा है। तो देखिए एक साइड ये जो हमारा मॉसफेट है, इस मॉसफेट का एक साइड तो बीप आपको आ सकता है, कोई बात नहीं। हम अब क्या करेंगे, इस मल्टीमीटर का प्रोब को हम दूसरे साइड घुमाएंगे, जहाँ पे हमारा नेगेटिव था वहाँ पे पॉजिटिव करेंगे और जहाँ पे पॉजिटिव था वहाँ पे नेगेटिव करेंगे और देखेंगे कि ये बीप साउंड आ रहा है कि नहीं। यहाँ पे देखिए दोस्तों दोनों साइड से हमें बीप साउंड देखने को मिल रहा है, इसका मतलब हमें कंफर्म हो चुका है कि इस मॉसफेट का एक साइड जो है शॉर्ट हो चुका है, जिसके वजह से हमारा ये फ्यूज ओपन हो चुका है और फ्यूज ओपन होने के साथ साथ हमारा ये S M P S power supply dead भी हो चुका है। इसके अंदर आउटपुट हमें देखने को नहीं मिल रहा है। और मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि इसके अंदर दो एक जो एस एम डी कंपोनेंट्स पीछे साइड लगा हुआ है वो भी हमारा यहाँ पे जल चुका है। यहाँ पे देखिए ये वाला जो कंपोनेंट्स है इसका अंदर ट्रैक भी हमारा जल चुका है और ट्रैक के आसपास एक जो कंपोनेंट्स है ये भी जल चुका है। तो उसके आगे यहाँ पे एक पी डब्ल्यू एम आई सी लगा हुआ है दोस्तों। अगर हमें आउटपुट में वेरिएशन देखने को मिलता है, यानी कि वोल्टेज कम या ज़्यादा आपस में देखने को मिलता है, तो ये हमारा पी डब्ल्यू एम आई सी का चेंज करना होता है। लेकिन हमारे यहाँ पे क्या मिला कि ये जो मॉसफेट है ये मॉसफेट ख़राब मिला है। तो अगर हम इस सिचुएशन में इस मॉसफेट को ओपन करके हम नया वाला सेम नंबर का मॉसफेट लगा देंगे तो ये पावर सप्लाई ज़्यादा दिन तक नहीं चलेगा और इसका आउटपुट भी हमें सही से नहीं मिलेगा। तो इस चीज़ को रिपेयरिंग करने के लिए हम लोग एक मॉड्यूल को इंस्टॉल करता हूँ। वो वाला मॉड्यूल मैं आपको दिखा देता हूँ कि वो वाला कौन सा मॉड्यूल है। ये देखिए मार्केट से ये वाला मॉड्यूल मिलता है और इसके अंदर जो सर्किट भी लगा हुआ है कि इस मॉड्यूल को हमें किस तरीके से S M P S power supply के अंदर इंस्टॉल करना है, सारे सर्किट यहाँ पे दिया हुआ है। इसके जो अंदर 300 वोल्ट इनपुट होगा और आउटपुट 110 वोल्ट तक यहाँ पे देखिए ट्रांसफार्मर के अंदर ये हो सकता है। चलिए इस मॉड्यूल को मैं बाहर निकालता हूँ।
और बाहर निकालने के बाद इसका जो नज़ारा है वो किस तरीके से है आपको दिखाता हूँ। ये हमारा मॉड्यूल जो कि तीन तार वाला मॉड्यूल है। तो इसको लगाने का हमारा दो तरीका है। आप चाहे तो इसका जो रेड और ब्लैक वाला वायर है इन दोनों को लगा के भी आप रिपेयर कर सकते हो, और ये हमारा फीडबैक के लिए होता है। तो हमारा जो रेड वाला वायर है दोस्तों ये लग जाएगा हमारा फिल्टर कैपेसिटर के जो नेगेटिव पॉइंट है उस नेगेटिव पॉइंट के साथ हमारा ब्लैक वाला वायर जुड़ जाएगा। और जो हमारा रेड वाला वायर है दोस्तों ये रेड वाला वायर हमारा लग जाएगा। ये जो हमारा मॉसफेट है इस मॉसफेट का जो ड्रेन पिन है जो कि हमेशा बीच वाला होता है उस बीच वाले के साथ हमारा ये लग जाएगा। और अगर आपका ये पी डब्ल्यू आई सी खराब हो जाए या बर्न हो जाए या इसके आसपास का कोई कंपोनेंट जल जाए तो आपको उस समय क्या करना होगा, ये हमारा ग्रीन वाला जो वायर है इसको लगाना होता है, ग्रीन वाला वायर। और इस ग्रीन वाला वायर को फीडबैक के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो ये अगर आपको लगाना है तो हमारा जो ऑप्टोकपलर है इस ऑप्टोकपलर के चार नंबर पिन पर लगाना होता है। कब? जब हमारा ये आईसी ब्लास्ट होता हो जाती है या खराब हो जाती है उस समय आपको इसको निकाल के फेंक देना होगा, उसके बाद आपको लगाना होगा। तो ये एक हो गया तरीका एक। दूसरा तरीका ये है कि आप सिर्फ और सिर्फ इन दोनों जो वायर है इन दोनों वायर को लगा के भी आप रिपेयर कर सकते हो। तो इसके अंदर ये हमारा पी डब्ल्यू एम आई सी सही है, तो हम क्या करेंगे इन दोनों वायर को लगा के इसको रेडी करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हमें ये जो मॉसफेट है इस मॉसफेट को बाहर निकालना पड़ेगा। चलिए इस मॉसफेट को बाहर निकालता हूँ और इसको लगा के देखता हूँ कि आउटपुट में हमें वोल्टेज मिल रहा है कि नहीं। हमने इस एस एम पी एस के अंदर से ये वाला मॉसफेट को हमने निकाल लिया हूँ, जिसके अंदर यहाँ पे देखिए सेवन एंड सिक्सटी फाइव का मॉसफेट लगा हुआ था। तो अब हम इसके अंदर इस मॉड्यूल को इंस्टॉल करेंगे। तो इसको इंस्टॉल करने से पहले इसका जो ये वाला वायर है इसको हम काट लेंगे ताकि इधर उधर टच होने के बाद शॉर्ट ना हो जाए। उसके बाद तो ये जो मॉड्यूल है दोस्तों, इस मॉड्यूल का जो ब्लैक वाला पॉइंट है इस ब्लैक वाला वायर को हम इस मेन कैपेसिटर के नेगेटिव के साथ जोड़ देंगे। उसके बाद ये जो रेड वाला वायर है इस रेड वाला वायर को ये जो हमने मॉसफेट निकाला हूँ इसका जो बीच वाला ड्रेन का पिन था उस ड्रेन पिन के साथ हम सोल्डर कर देंगे। यहाँ पर आपको ध्यान देना होगा कि गलती से भी हमारा ये रेड वाला वायर ग्राउंड के साथ टच ना हो जाए। तो आप नज़दीकी से देखिए हमने कहाँ पे कैसे इसको सोल्डर करा हूँ। ये हमारा नेगेटिव पॉइंट है और ये हमारा ड्रेन पॉइंट है मॉसफेट का। तो इसको पावर देने से पहले हमें इसका जो आउटपुट सेक्शन है यहाँ पर शॉर्ट है या नहीं ये भी हमें चेक करना होता है। खास करके ये जो हमारा डायोड लगा हुआ है डबल डायोड, यहाँ पे आपको डायोड भी देखने को मिल सकता है और डबल डायोड चिप भी देखने को मिल सकता है। यहाँ पे डबल डायोड चिप लगा हुआ है तो इसका आउटपुट सेक्शन भी आप चेक कर लेते हैं कि हमें शॉर्टिंग देखने को मिलता है या नहीं। और शॉर्टिंग चेक करने का तरीका मैंने पहले ही बता दिया हूँ कि बीप साउंड अगर हमें मिले तो वो शॉर्ट है, अगर नहीं मिले तो वो सही है। तो हमारा ये जो डबल डायोड का एक और तीन नंबर पिन आपस में जुड़ा रहता है, शॉर्ट रहता है और बीच वाला होता है आउटपुट। चलिए हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए बीच वाला आउटपुट हमारा, बीच वाले में कोई भी परेशानी नहीं है, बिल्कुल सही है आउटपुट में। और यहाँ से जो आउटपुट होंगे, यहाँ पर भी हम एक बार चेक कर लेते हैं कि आउटपुट पे बीप साउंड मिल रहा है कि नहीं। यहाँ पे देखिए ओम शो कर रहा है, यानी कि ये सही है। तो अब हम इसके अंदर सीरीज कनेक्शन से पावर देंगे, एसी पावर, और हम देखेंगे कि इसके अंदर से हमारा आउटपुट वोल्टेज बन रही है या नहीं। ये चीज़ आपको बहुत ही ध्यानपूर्वक ही देना होगा क्योंकि ये बहुत ही सेंसिटिव चीज़ होता है और डेंजरस चीज़ होता है हाई वोल्टेज का। तो हम इसको यहाँ पे लगाते हैं और लगाने के बाद इसके अंदर सीरीज कनेक्शन दे के आपको इसका आउटपुट वोल्टेज चेक करके दिखाता हूँ। तो हमने इसके अंदर सीरीज कनेक्शन दे दिया हूँ और अब इसका जो आउटपुट वोल्टेज है एक बार हम चेक करेंगे। और आउटपुट वोल्टेज चेक करने के लिए मैं मल्टीमीटर को वोल्टेज पर सेट कर देता हूँ और मैं इसको यहाँ पे रखता हूँ वोल्टेज को देखने के लिए। आप यहाँ पर भी आपको वोल्टेज देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहले स्टेप डाउन जो वोल्टेज था ये हम चेक करेंगे। तो हमारे जो आउटपुट है दोस्तों, इस आउटपुट पे हमें वोल्टेज देखने को नहीं मिल रहा है, एक भी वोल्टेज देखने को नहीं मिल रहा है। तो हमने एक एक गलती कर दिया हूँ कि यहाँ पे जो हमारा फ्यूज था, इस फ्यूज को हमने लगाना भूल गया था, यानी कि ये फ्यूज ओपन हो चुका है। तो अब हमें इस फ्यूज को भी रिप्लेसमेंट करना पड़ेगा। तो ये चीज़ मैंने भूल गया था, इसलिए अभी आउटपुट में कोई भी वोल्टेज हमें शो नहीं कर रहा है। तो चलिए अब मैं इस फ्यूज को भी मैं लगा देता हूँ। हमारे पास तो सेम फ्यूज नहीं है तो मैं इसको शॉर्ट कर देता हूँ और बाद में देखा जाएगा इसको फ्यूज को हम थ्री एम्पियर वाला फ्यूज जो मिलता है इंडक्शन का, उस फ्यूज को हम लगा देंगे। तो इस वायर को मैं इस्तेमाल करने वाला हूँ फ्यूज के लिए। तो दो वायर को हम निकालेंगे इसके अंदर से। इसके बाद मैं इसके अंदर सोल्डर लगा दूंगा ताकि ये हमें सोल्डरिंग करते समय आसानी हो जाए। हमारा यहाँ पर फ्यूज लगा हुआ था तो फ्यूज के जगह पे मैं इसको लगा देता हूँ। हमने फ्यूज को सही सलामत लगा दिया हूँ। अब मैं इसको कनेक्ट करता हूँ सीरीज लाइन के साथ। जैसे ही सीरीज लाइन पे दिया, आप देखिए इसका आउटपुट में हमें जो इंडिकेटर है वो जलने के लिए देखने को मिल रहा है। तो अब इसका जो वोल्टेज है, इस वोल्टेज को मेजरमेंट करके एक बार देख लेता हूँ कि ये वोल्टेज कितना आ रहा है। अब देखिए दोस्तों, हमारे मल्टीमीटर पे 23.5 वोल्ट आ चुका है, यानी कि हमारा ये जो S M P S power supply है सक्सेसफुली रिपेयर हो चुका है। और अब आप इस पावर सप्लाई को जहां से आपने निकाला था वहां पे इंस्टॉल कर सकते हो और इसी टेक्निक के जरिए आप बाकी जो सारे एस एम पी एस है दोस्तों वो भी आप लगा सकते हो। चाहे आप आउटपुट में 33 वोल्ट चाहते हो या 36 वोल्ट या 24 वोल्ट या 12 वोल्ट, आप इसको लगा सकते हो।
लेकिन दोस्तों मैं आपको एक टिप्स देना चाहूँगा कि इस मॉड्यूल को आप उसी जगह लगाइए जहाँ पे हमारा टच होने का खतरा कम रहता है और हमारा ज़्यादा सेंसिटिव चीज़ ना हो। जैसे कि LCD LED TV power supply की बात करें तो आप LCD LED TV के पावर सप्लाई के अंदर आप इसको इस्तेमाल ना करें, नहीं तो आपका जो पावर सप्लाई बोर्ड है वो ख़राब हो सकती है। ये आप उसी जगह पे इस्तेमाल करिए जहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ एक ही आउटपुट वोल्टेज होंगे। अब आपके मन में ये सवाल आएगा कि ये जो हमारा पावर सप्लाई है इसके अंदर तो दो आउटपुट है, तो हम इसके अंदर लग, लगाएंगे तो गड़बड़ी तो नहीं होंगे। लेकिन दोस्तों यहाँ पे देखिए इसका जो आउटपुट है यहाँ पे 33 वोल्ट आएंगे, यहाँ पे 12 वोल्ट आएंगे। और यहाँ पे क्या करा, 33 वोल्ट को स्टेप डाउन करके यहाँ पे 12 वोल्ट बनाया गया है रेजिस्टेंस के जरिए। यहाँ पे देखिए रेजिस्टेंस और डायोड के जरिए इसको 33 वोल्ट से 12 वोल्ट कराया गया है। तो इस तरीके का पावर सप्लाई के अंदर आप इसको लगा सकते हो बहुत ही आसानी से, कोई भी दिक्कत नहीं होंगे। लेकिन जहां पर आपका एक दो या दो या दो से ज़्यादा पावर सप्लाई सेक्शन अलग अलग है तो वहाँ पे आप इसको इस्तेमाल ना करें तो ही अच्छा होगा। आप इसी प्रकार के पावर सप्लाई के अंदर इस्तेमाल कर सकते हो और ये बहुत ही जल्द दिन तक चलता है। अगर कोई भी ज़्यादा इसके अंदर लोड ना आए या इसके अंदर पानी वगैरह ना जाए तो बहुत दिन तक चलती है, एक डेढ़ साल दो साल भी चल जाती है, कोई भी परेशानी आपको नहीं होंगे। तो ये था दोस्तों S M P S power supply repairing का तरीका, आप लोगों को बता दिया कि कैसे आप रिपेयर कर सकते हो घर बैठे। मुझे आशा है कि आपको ये जो वीडियो है पसंद आया, अगर पसंद आए तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। और इसी प्रकार के अगर और भी वीडियोस देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए विश यू और ऑल द बेस्ट.